स्पीसीज सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है Ganga RiverDolphin, जिसे शुशु भी कहते हैं, जो इसकी आवाज़, जो आवाज़ जिस तरह करती है। हम अभी तक वल्चर्स और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में डिस्कशन कर चुके हैं। हम इतना इनको डिटेल में क्यों पढ़ रहे हैं? कई लोगों का कहना है कि बस हमें आयुषियन की कैटेगरीज पता लग जाए तो हम क्वेश्चन कर सकते हैं, बट UPSC का आज का जो पैटर्न है वो ऐसा नहीं है, ना ही ये पीसीएस का पैटर्न है। किसी भी चीज़ को करने से पहले हमें प्रीवियस ईयर पेपर देखना है, नहीं तो कंटेंट टेररिज्म का ये जो ज़माना है उसमें हमें लगेगा कुछ भी और क्या जो इन्फॉर्मेशन वो सारी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है। पहले हमें प्रीवियस ईयर पेपर देखना है। thecore IAS.com के डाउनलोड सेक्शन में जाकर आप ENVIOURNMENT के क्वेश्चन देख सकते हैं, जहां स्पीसीज जो क्वेश्चन है वो एक साथ रखे गए हैं। उससे आपको पता लग जाएगा कि UPSC क्वेश्चन पूछ कैसे रहा है और हम इतना डिटेल में डिस्कशन क्यों कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस GANGARIVERDOLPHINE के बारे में। GANGARIVERDOLPHINE की बात करें तो पहले हम इसको कर सकते हैं डिस्कवरी। इसकी डिस्कवरी एक्सीडेंटली 1801 में हुई थी। यह केवल इंफॉर्मेशन है, इसको याद नहीं रखना है। फिर इसके आवास की बात करें, हैबिटेट, तो यह फ्रेश वाटर में पाई जाने वाली, स्वच्छ जल में पाई जाने वाली Dolphine है और मुख्यतः गंगा तंत्र, ब्रह्मपुत्रा और जो मेघना रिवर तंत्र है उसमें यह मिलती है। यह ज़्यादा लवणता, सलिनिटी को सहन नहीं कर सकती है और इसे स्वच्छ जल जो है वह है चाहिए। और अभी न्यूज़ में भी थी कि जिस तरह सुंदरबन में लवणता बढ़ रही है वहाँ इनकी संख्या कम हो रही है। तो इनका जो आवास है वो है स्वच्छ जल, और स्वच्छ जल में भी है डीप वाटर जो है, गहरे पानी, वह इनकी जो है प्रमुखतया है। और यह क्रोकोडाइल्स के साथ, मगरमच्छों के साथ अपना आवास जो है, जो है वह साझा करती है। क्रोकोडाइल के साथ साथ टर्टल्स जो फ्रेश वाटर में मिलते हैं, टर्टल्स जैसे बताकुर बाक्सा, उनके साथ भी ये अपना आवास साझा करती है। फिर अगर हम देशों की बात करें, नेपाल, भारत व बांग्लादेश की जो नदियां हैं उन्हीं में मिलती है।
फिर इनके वेरिएंट्स की बात कर लें, जो अन्य Dolphine है जो स्वच्छ जल में मिलती है, तो अन्य जो Dolphine है जो स्वच्छ जल में मिलती है तो उनमें एक है बुलुन, यह जो है इंडस में मिलती है, सिंधु नदी में। नेक्स्ट है बेजी। बेजी जो है यह चीन की यांगतेज रिवर में मिलती है। फिर है बोटो। बोटो जो है यह अमेज़न मिलती है। तो यह भी तीनों फ्रेश वाटर Dolphine है जो गंगा Dolphine की तरह ही है, परंतु अन्य नदियों में मिलती है। Ganga River Dolphin भारत का जो है नेशनल राष्ट्रीय एक्वेटिक जो है एनिमल है, राष्ट्रीय जलीय पशु है और इसे राष्ट्रीय जलीय पशु जो है सन 2000 में घोषित किया गया है। ईयर याद रखने की जरूरत नहीं है, परंतु यहाँ पर यह क्वेश्चन जो UPSC पूछ चुका है। फिर आईयूसीएन अगर स्टेटस की बात करें, आईयूसीएन के अनुसार यह जो है वह है एंडेंजर्ड। फिर कुछ अन्य फैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। फीमेल Dolphine जो है मेल Dolphine के मुकाबले लंबी होती है तथा फीमेल Dolphine 2 से 3 सालों में जो है जन्म देती है और एक ही बच्चे को एक बार में जन्म देती है। तो यह सब कुछ हमें Ganga River Dolphin के बारे में जानना है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे जो है विभिन्न प्रकार के जो कछुए हैं, उसमें सबसे पहले प्रमुख डिस्कस करेंगे olive ridley turtle. Thank you.